माफ़ कीजिएगा, वीडियो बीच में खत रुक गया, डिस्कनेक्ट हो गया। मैं वहीं से कंटिन्यू करता हूँ क्योंकि बुध की महादशा आपकी चल रही है। बुध की महादशा चलने के कारण, जब बुध की महादशा चलेगी छब्बीस के छब्बीस के बाद, छब्बीस के अगस्त के बाद अगर बुध की महादशा जब चलेगी तब आप एजुकेशन में अपने बारे में सोच सकती हैं। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू में मैं यही बोलूँगा कि अभी आप एजुकेशन और जॉब में ज़्यादा अगर करेंगी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फ्यूचर में ज़रूर आप जाके अपना प्रैक्टिस कर सकती हैं, लेकिन वो जब अपना एजुकेशन और अपनी ग्रोथ आप ले लें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो ये आपके लिए था। और आपकी दो तीन चीज़ें अच्छी हैं एजुकेशन और जॉब के लिए। अगर मैं बोलूँ तो मंगल भाग्य स्थान में बैठा है और फिक्स एसेट सेकंड हाउस में गुरु और सूर्य बैठे हुए हैं और गुरु की दृष्टि पड़ रही है क्या बोलते हैं चंद्रमा और राहु में, तो राहु की जो भी कमियां हैं वो गुरु ख़त्म कर दे रहे हैं। तो ये आपके लिए अच्छा है, एजुकेशन के लिए अच्छा है और आपकी फ्यूचर एजुकेशन के फ्यूचर एजुकेशन और आपकी फ्यूचर ग्रोथ के लिए अच्छा रहेगा। बहरहाल मैं उम्मीद करता हूँ आपको मैंने आपके सवालों के जवाब दिए हैं। हिना, दूसरी कुंडली की तरफ चलते हैं। दूसरी कुंडली अरिजीत सेन की है। अरिजीत के सवाल यह है कि कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम से जॉब लगेगी या और इस साल में जॉब लगने के चांसेस है कि नहीं है। आपकी महादशा चंद्रमा की चल रही है और चंद्रमा आपके भाग्य स्थान में बैठे हैं। भाग्य स्थान का मालिक जो है वो मंगल है। आपका जो लगन है वो लियो है, मतलब सिंह राशि है और सिंह राशि का मालिक सूर्य इनकम के हाउस में बैठा है, ग्यारहवें घर में बैठा हुआ है। ग्यारहवें घर में बैठा हुआ सूर्य बुध के साथ बैठा है, जो कि बुध आदित्य योग बनाता है और बुध आदित्य योग बहुत अच्छा योग माना जाता है। और बुध बुध के साथ सूर्य के बैठने के कारण ये लाभदायक भी है, क्योंकि जो बुध है वो तीसरे घर का मालिक होके, मतलब तीन नंबर का मालिक, मतलब जेमिनी का मालिक है और आपके ग्यारहवें घर में तीन नंबर लिखा है और वहीं बैठा हुआ है, मतलब अपने ही लगन में बैठा हुआ है और सूर्य के साथ बैठा है, जो कि इनकम के लिए अच्छा सोर्स बनाता है। आपके लिए दिक्कत यहाँ पे यह है कि राहु पंचम स्थान मतलब सिंह राशि का हो, सिंह राशि में बैठा है, मतलब आपके लगन में बैठा हुआ है, लियो के घर में बैठा हुआ है, असेंडेंट के घर में बैठा है और सूर्य का राहु के साथ अच्छी बनती नहीं है और राहु हमेशा चंचल और बहुत ही ज़्यादा फास्ट फॉरवर्ड और बहुत ही ज़्यादा रेस्टलेस प्लैनेट है। अगर वो अच्छा नहीं करे, अच्छी पोजीशनिंग में ना हो तो हमेशा दिक्कत देता है। हालांकि यहाँ पे बोला जाऊँ बोलता ज़रूर बोलूँगा जी कि <clears throat> राहु लगन में बैठे हुए प्लैनेट हमेशा अच्छा असर देते हैं, लेकिन आपको राहु यहाँ पे रेस्टलेस, परेशान और धीरज मतलब धीरज ना रखने वाला आदमी, धैर्यहीन आदमी जो बोलते हैं, उस तरीके के स्वभाव आप में हो सकते हैं। इसलिए मैं आपको ये बोलूँगा जी कि अपने अंदर पेशेंस लाने की कोशिश करिए। जैसे मैंने हिना को बोला है तो आपको भी यही बोलूँगा, डॉग फिट करिए और ब्राउन काले कुत्ते को खाना खिलाइए और कुत, ब्राउन कुत्तों को खाना खिलाइए, मतलब जो भी डॉग फिट करिए उनको उनका करिए। राहु का मंत्र का जाप करिए ताकि आपका राहु यहाँ पे शांत हो सके। आपसे आपसे ये भी आप अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके लिए बेहतर रहेगा। अब पॉइंट ये रहता है जी कि अगर हाँ आपके एक और चीज़ ये है जी कि आपका जुपिटर डाउन है और जुपिटर भाग्य एजुकेशन का मालिक है और अष्टम का मालिक है, जो कि नीचे नीच होके नीच भंग राजो नी, नीच होके बैठा है, लेकिन डाउन है। तो आपको बृहस्पतिवार में हमेशा आप अगर नॉनवेज खाते हैं तो बृहस्पतिवार को नॉनवेज खाना बंद कर दीजिए और गुरुओं की सेवा करना शुरू करिए, तो आपके लिए लाभ होगा, आपके लिए बेनिफिट होगा। शनि आपके अगर देखा जाए तो शुक्र आपके जॉब के मालिक हैं और शुक्र की अभी दशा चल रही है, चंद्रमा में शुक्र की दशा चल रही है। चंद्रमा और शुक्र की उतनी अच्छी बनती नहीं है क्योंकि दोनों एक दूसरे के मतलब वो नहीं है, एक, एक राक्षस के पार्ट के हैं और एक देव देवगुरु देव देवों के साइड के हैं, तो उतनी अच्छी बनती नहीं है। लेकिन अगर देखा जाए तो शुक्र यहाँ पे बारहवें घर में बैठे हुए हैं, राहु आपके लगन में है। तो मैं आपको ये बोलूँगा जी कि आप कोशिश ये करिए जी कि अपने बर्थ प्लेस से दूर कहीं जॉब ढूंढने की कोशिश करिए। अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अगर आप अपने बर्थ प्लेस से दूर किसी ऐसे जॉब ढूंढ रहे हैं जिससे आपको अपने बर्थ प्लेस से दूर जाना पड़े, या मूविंग जॉब हो जिसमें ट्रांसफ़र बहुत जल्दी जल्दी होता हो, तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अभी समय आपके लिए ठीक है, कोशिश ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन बर्थ प्लेस के बाहर अगर आपको बहुत अच्छा, और आपके पास एक और अच्छी अपॉर्चुनिटी तब आएगी जब आपके पास सूर्य आपके लगन पे मतलब अंतर्दशा पे लगेंगे चंद्रमा के, और सूर्य जो अंतर्दशा पे लगेंगे चंद्रमा के वो लगेंगे करीबन आपके तीन नवंबर के बाद लगेंगे। तीन नवंबर के बाद अगर आप सूर्य की अंतर्दशा में अगर आपको कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले तो उसको ग्रैब जरूर करिएगा। तीन नवंबर के बाद से लेके 2025 के मई तक का समय ये है जिसमें आपको गेन की फ़ायदे की संभावना बननी है, लेकिन आपको मेहनत करना पड़ेगा, अपने दिमाग को पेशेंस रखना पड़ेगा और राहु की राहु का उपाय करना पड़ेगा। बहरहाल ये था आपका आपकी आपके लिए आपके जॉब के रिगार्डिंग और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के रिगार्डिंग। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको दिक्कत होगी क्योंकि गुरु आपका डाउन है, आपको गुरु के उपाय करने पड़ेंगे और आपको इसके साथ साथ शनि के भी उपाय करने पड़ेंगे। तो जो मैंने हिना जी को बोला है वो आप भी करिएगा। कोशिश ये करिएगा जी कि खा जो शनिदेव को और गुरुदेव बृहस्पतिवार को कुछ पीली चीज़ें दान में डोनेट करें, शनिवार को सरसों का तेल दान में डोनेट करें, डॉग फिट करें और चंद्र को स्ट्रॉन्ग करें, तो डॉग फिट दूध पिलाने की कोशिश करें तो उससे आपका चंद्रमा स्ट्रांग होगा। बहरहाल आपके सवालों के जवाब मैंने कोशिश करा है देने की, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आए हों। अब चलते हैं तीसरी राशि की तरफ। तीसरी राशि जो है, तीसरी जो कुंडली है पवन जी की है। पवन जी, आपने सवाल मुझसे पूछा है जी कि हेल्थ इश्यूज में बहुत दिक्कत हो रही है और एंग्जाइटी और प्रॉब्लम होती है। दूसरा प्रॉब्लम ये है कि जॉब प्रमोशन वगैरह। तो पहले जॉब प्रमोशन को ले लेते हैं। जॉब प्रमोशन आप अभी मार्च के महीने, सॉरी मार्च के मा, मा, माफ़ कीजिएगा, शुक्र की महादशा चल रही है और शुक्र की महादशा 2026 पे ख़त्म हो रही है। शुक्र में बुध की अंतर्दशा लगेगी, अंतर्दशा चल रही है जो कि ग्यारहवां महीना छः नवंबर 2024 तक है। अगर छः महीने छः नवंबर 2024 तक अगर आप जॉब अपॉर्चुनिटी चेंज करना चाहते हैं तो आपके लिए आप कर सकते हैं। उसका रीज़न ये ज़रूर है कि आपको आ, जो आपका लगन है वो स्कॉर्पियो है और स्कॉर्पियो का मालिक मंगल बनता है। मंगल आय स्थान में बैठा है जो कि अच्छी बात है। और मंगल के राशि, मंगल जिस घर में बैठा है छः नंबर पे वर्गो राशि पे, उसका मालिक जो है बुध, वो दसवें घर पे बैठा है और दसवें घर पे पाँच नंबर लिखा और पाँचवें घर का मालिक जो है वो सूर्य, वो नवम घर में बैठा है। तो ये एक सीक्वेंस बन जा रहा है जो कि एक अच्छा सीक्वेंस है। और नवम घर का मालिक चंद्रमा पांचवें घर में बैठा हुआ है जो कि गुरु की राशि में बैठा है और गुरु आठवें घर में बैठा हुआ है। तो एक पूरा का पूरा ये सीक्वेंस बना हुआ है जो कि बहुत ही अच्छा सीक्वेंस है। अगर आप अपॉर्चुनिटी ग्रैब करना चाहते हैं तो अभी आप ज़रूर करिए। नवंबर के महीने तक आपके पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, उसको आप ग्रैब जरूर करिएगा क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत स्ट्रॉन्ग अपॉर्चुनिटी मिलने के चांसेस है। अभी तक नहीं मिला तो मिलने के चांसेस है, अगर नहीं मिल रहा है तो उपाय करिए, उपाय करने से आपको बेहतर अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आप उपाय क्या कर सकते हैं, आप सूर्य नमस्कार करिए, मंगल को स्ट्रॉन्ग करिए और जुपिटर को स्ट्रॉन्ग करिए। और पूरा वीडियो में जो मैंने जुपिटर के बारे में बोला है, अभी पीछे बोला है, आ, पी, पीली चीज़ों का दान बृहस्पतिवार को और, और बृहस्पतिवार को नॉनवेज सेवन बंद करिए अगर करते हैं तो। बुध की सेवा कर, बुध के लिए मैं ये बोलूँगा वेनसडे को थोड़ा सा आप आ, क्या बोलते हैं, ग्रीन चीज़ों का डोनेशन करिए और कुछ भी हो, अगर आप कन्या पूजन कर सकते हैं तो कन्या पूजन करिए और अपने से यंग लोगों के साथ इंटरेक्शन करिए और उनकी हेल्प करने की कोशिश करिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। दूसरा पॉइंट है कि कन्या पूजन करना शुरू कर दीजिए। शुक्र की महादशा चल रही है, छब्बीस तक आपको कन्या पूजन करते रहना चाहिए। अगर आपका कन्या की सेवा करिए, किसी भी अगर मतलब चा, फीमेल चाइल्ड है तो उसकी उसकी उनकी हेल्प करिए, उनको मदद करिए, उनके एजुकेशन में, उनके हेल्थ में, उनको उनके ओवरऑल पर्सनैलिटी में अगर आप हेल्प कर सकते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा, आपको ग्रोथ मिलेगी। अपने घर में अगर आपके कोई नीज़ है या कोई है तो उनकी मदद करिए, या आपके अपने बच्चे हैं, बच्चे हैं, बेटी है तो उसकी भी मदद करिए, उससे शुक्र स्ट्रांग होगा। शुक्र आपका स्ट्रांग करना ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि शुक्र चंद्र की राशि में बैठने के कारण थोड़ा सा एंग्जाइटी और परेशानी देता है, क्योंकि चंद्र मन को ख़राब करता है। अब बात कर लेते हैं शुक्र के आ, दूसरा पॉइंट, माँ दुर्गा या माँ काली की पूजा करिए, इससे भी आपकी आ, आपके जॉब अपॉर्चुनिटी या ग्रोथ में अच्छी आ, अच्छे कंडी अच्छे चांसेस बनने के बनते हैं। नवंबर के बाद केतु लग जाएगा। केतु लगने के कारण मैं जो ये जो अपॉर्चुनिटी है अगर सॉलिड ना रहे, क्योंकि केतु छठे घर में बैठा हुआ है तो छठे घर में केतु हो सकता है जॉब अपॉर्चुनिटी जरूर दे, क्योंकि लगन मंगल के ही लगन में, एरिस लगन में बैठा हुआ है तो ये जरूर दे सकता है। लेकिन जब तक वो स्टेबल ना हो, परमानेंट ना हो, ठोक बजा के लीजिएगा। अगर अभी अपॉर्चुनिटी ना मिले तो बाद में मिलने के जरूर चांसेस होंगे, लेकिन अभी वाली ज़्यादा अच्छी होनी होनी चाहिए।
बाद वाली अगर अच्छी हुई भी तो लेकिन ठोक बजा के लीजिएगा, चेंज करने से पहले दस बार सोच लीजिएगा। अगर अभी चेंज करते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन बाद में अगर नवंबर के बाद चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं तो परमानेंटली चेक कर लीजिएगा अच्छे से कि करने पे आपको फ़ायदा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। अपॉर्चुनिटी तब भी बनने के चांसेस बनते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा नुकसान होने के चांसेस हैं, तो थोड़ा बच के रहिएगा, लेकिन उतना नहीं जितना फ़ायदा हो सकता है। तो लेकिन शुक्र की महादशा में केतु की अंतर्दशा उतनी अच्छी नहीं जाएगी, तो इस कर, इस कारणवश आपको यही बोल रहा हूँ कि ठोक बजा के चेक करिएगा। ज़्यादा समय के लिए नहीं होगी, छब्बीस तक की, जनवरी के छब्बीस तक होगी, तो थोड़ा ठोक बजा के चेक करके करिएगा। अपने रिलेटिव, अपने फैमिली लोगों को साथ में लेके चलिएगा, ज़्यादा खासकर जो फीमेल्स और लोग हैं, क्योंकि शुक्र कहीं ना कहीं आपको एकाकीपन देने की कोशिश करेगा और एंग्जाइटी परेशान करने की कोशिश करेगा। हेल्थ के इशू के रिगार्डिंग मैं यही बोलूँगा जी कि शुक्र की महादशा चलने के कारण आपको थोड़े हेल्थ इशूज़ हो रहे हैं, एंग्जाइटी हो रहे हैं, क्योंकि शुक्र छठे घर का, माफ़ कीजिएगा, बारहवें घर का मालिक है और बुध छठे घर का मालिक है। फिर से माफ़ करूँ, माफ़ कीजिएगा, शुक्र बारहवें घर का मालिक है और बुध आठवें घर का मालिक है और बुध और शुक्र की अंतर्दशा चल रही है, इस कारणवश थोड़ी सी मन में ये परेशानियां क्रिएट करती हैं, मेंटल स्टेबिलिटी में दिक्कत देती हैं। हालांकि बुध के नवम भाव में बैठने के कारण आपको ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन जब अगले अगले साल जब केतु लगेगा तब भी आपको थोड़ा सा अपना ख्याल रखना पड़ेगा। मैं आपको यही बोलूँगा जी कि माँ दुर्गा, माँ काली की आप आराधना करिए और हो सके तो कन्या पूजन करिए और शुक्रवार को कुछ डोनेशन दीजिए और बृहस्पति और बुध का भी आप कुछ अच्छा करिए, बुध को बुध को स्ट्रॉन्ग करिए और गुरु को स्ट्रॉन्ग करिए, इससे आपको अच्छा लाभ मिलेगा। बुध गुरु की दृष्टि से कई सारी दिक्कतें खत्म हो जाती हैं। तो गुरु की तीन दृष्टियां हैं, पंचम नव, आपकी कुंडली में पंचम सप्तम और नवम घर में पड़ रही है। अपने बर्थ प्लेस से दूर अगर आप जॉब करते हैं, ग्रोथ लेने की कोशिश करते हैं, तो भी आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मैंने जो बताया वो आप लोगों को पसंद या समझ में आया और समझ में आया हो। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, पसंद करिए। मैं कोशिश करता रहूँगा जी कि और भी कोई नई नई वीडियो जिससे आप सभी को, जिनका कुंडली सिलेक्ट नहीं होता, उनको भी मदद करने की कोशिश करूँगा और उन लोगों को भी अगर हो सके तो उन लोगों को भी ऐसी चीज़ें, ऐसे चीज़ों से उनकी मदद या उनकी पर्सनालिटी या उनको हेल्प करने की कोशिश करूँ। तो मैं ये वैसे वीडियो भी बनाने की शुरू करूँगा, कोशिश करूँगा। धन्यवाद।